Hi everyone, welcome back to the channel AG History Companion. So last video में हमने chapter first bricks beads and bones का टॉपिक फर्स्ट था जो बिगनिंग्स, उसके कुछ मेन पॉइंट्स रीड किए थे एंड multiple choice questions भी किए थे। In this video we are going to cover topic number two subsistence strategies और इसका एक सब टॉपिक है दैट इज़ AGRICUTURAL TECHNOLOGIES। तो आज इस वीडियो में हम इन दोनों की समरी करेंगे एंड कुछ क्वेश्चंस प्रोवाइड कर दूंगी मैं आपको। So Mature Harappan culture developed in some of the areas occupied by the early Harappan culture. इसमें ये कह रहे हैं कि जो मैच्योर हड़प्पन कल्चर है ना वो कहाँ पे डेवलप हुआ, ऐसे कुछ एरियाज़ में डेवलप हुआ मैच्योर हड़प्पन कल्चर, जो एरिया किसका था पहले, अर्ली हड़प्पन कल्चर का था। आपको पता है मैच्योर हड़प्पन कल्चर का टाइम पीरियड क्या है, 2600 BCE to 1900 BCE, और अर्ली हड़प्पन कल्चर का क्या है, बिफोर 2600 BCE। तो इसमें इनका मेन, ये मेन क्या समझाना चाहते हैं कि कल्चर्स का टाइम पीरियड डिफरेंट था लेकिन ज्योग्राफिकल एरिया सेम था, मतलब सेम एरिया पे ही पहले अर्ली हड़प्पन कल्चर हुआ, फिर 2600 BCE के बाद मैच्योर हड़प्पन कल्चर आया एंड 1900 BCE के बाद लेटर कल्चर आया। These culture also share certain common elements including subsistence strategies. देखो सिर्फ टाइम पीरियड अलग था, ज्योग्राफिकल एरिया सेम था तो वहाँ की सॉइल की कंडीशन सेम थी, टाइम के साथ साथ क्लाइमेटिक चेंजेस आते हैं, नॉर्मल है कोई बात नहीं, लेकिन uh, अब ज्योग्राफिकल एरिया सेम है तो कुछ सॉइल कंडीशन सेम होती हैं जिसकी वजह से uh, उनके जो SUBSISTENCE STRATEGIES थी वो कॉमन थी, मतलब जो पहले यूज़ करते थे वही बाद में यूज़ करते थे, ठीक है। तो The Harappans ate wide range of plants and animal product. जो हड़प्पन्स थे वो क्या खाते थे, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में वो प्लांट्स एंड एनिमल प्रोडक्ट्स लेते थे। सो, सबसे पहले grain found at Harappan sites include, तो uh, कुछ ग्रेन्स मिले हैं हड़प्पन साइट्स में, उन ग्रेन्स में क्या क्या इंक्लूड होता है, wheat, barley, lentils, chickpea and sesame. एक बार दोबारा रिवाइज कर लो, wheat, barley, chickpea, lentils and sesame, ये फाइव थिंग्स इंक्लूड होती है ग्रेन्स में। उसके बाद आर्कियोबोटेनिस्ट, आर्कियोबोटेनिस्ट क्या होते हैं, स्कॉलर्स होते हैं, कुछ स्पेशलिस्ट होते हैं जो सिर्फ प्लांट्स के जो रिमेन होते हैं वो स्टडी करते हैं, ठीक है। तो उनकी वजह से हमें जो हड़प्पन्स हैं उनके जो डाइटरी प्रैक्टिसेस हैं उनके बारे में पता चलता है। उसके बाद अब ये तो हो गया प्लांट प्रोडक्ट्स थे कि ग्रेन्स में क्या क्या इंक्लूड हुआ। अब एनिमल प्रोडक्ट्स भी लेते थे तो वो, तो animal bones found at Harappan sites, तो कुछ एनिमल बोन्स मिली हैं। अब वो बोन किन किन की हैं, सबसे पहले बोन्स ऑफ डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स, तो डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स की बोन्स मिली हैं। कौन कौन से एनिमल्स थे, कैटल, sheep, goat, buffalo and pig. Cattle, sheep, goat, buffalo and pig. उसके बाद अब ये तो होगी डोमेस्टिकेटेड की बात। अब कुछ वाइल्ड स्पीसीज के भी बोन्स मिले हैं, वो स्टडी कर लेते हैं। बोर, डियर एंड घड़ियाल। और bones of fish and fowl also found, और कुछ बोन्स फिश एंड फाउल्स की भी मिली हैं। सो, एक बार मैं आपको रिवाइज करवा दूं, प्लांट्स में हमें क्या-क्या मिला है। प्लांट्स रिमेन में, अ, कुछ ग्रेन्स मिले हैं, उसमें क्या-क्या इंक्लूड होता है, wheat, barley, lentil, chickpea and sesame. और एनिमल्स की कुछ बोन्स मिली हैं जिसमें domesticated cattle, sheep, goat, buffalo and pig. और उसके बाद जो वाइल्ड स्पीसीज है, boar, boar deer, boar, boar जो बोलो, बोर, डियर एंड घड़ियाल। उसके बाद bones of fish and fowls also found. तो ये हो गई उनके प्लांट्स एंड एनिमल प्रोडक्ट्स। उसके बाद अब हम AGRICULTURE TECHNOLOGIES पढ़ते हैं उनकी। सो AGRICULTURE TECHNOLOGIES में क्या-क्या था? प्लफिंग, वहाँ पे कुछ प्लफिंग के एविडेंसेस मिलते हैं, तो हमें ये पता है कि उस टाइम प्लफिंग होती थी। अब कैटल भी मिली है, कैटल को डोमेस्टिकेटेड, डोमेस्टिकेटेड मतलब पालतू जानवर था एक कैटल, तो अब उनको घर पे क्यों रखा जाता? ऑफ कोर्स प्लफिंग के लिए। उसके बाद yes, this is very important, ये पिक्चर मैंने इसलिए ऐड किया है, अ, ये है, इसका क्या मतलब है कि जो फील्ड है ना उसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एक तो ऐसे और एक ऐसे। इधर अलग क्रॉप ग्रो करते थे, इधर अलग ग्रो क्रॉप, अ, अलग क्रॉप ग्रो करते थे। तो टू क्रॉप्स ग्रोन टुगेदर, मतलब कितने एडवांस थे कि दो क्रॉप ग्रो करते थे, अगर एक ख़राब हो जाए तो दूसरी तो, अ, सही होगी, मतलब कोई ना कोई तो सही निकलेगी ही। उसके बाद फिर हार्वेस्टिंग होती थी। उसके बाद अब वहाँ पे जो हड़प्पन रीजन है वहाँ पे semi area, semi arid areas है, मतलब जहाँ पे, अ, थोड़ा बहुत सूखा होता है, थोड़ा बहुत मतलब एक तो होता है कि, अ, नदियाँ बहती रहे सारी जगह, लेकिन कई नदियाँ सूख जाती हैं या फिर और बहुत रीजंस होते हैं जिसकी वजह से वहाँ पानी की कमी होती है। तो इरिगेशन कैसे की जाती थी? इरिगेशन कैनाल्स एंड वेल्स, कुछ कैनाल्स और वेल्स मिले हैं, ये कैनाल्स और ये वेल्स, ठीक है। अब ये तो होगी इरिगेशन की बात, लेकिन अगर उनको वाटर स्टोर करना हो तो वाटर स्टोरिंग रिजर्वियर्स भी मिले हैं ढोलावीरा में। ढोलावीरा एक साइट है गुजरात में, वहाँ पे एक रिजर्वियर मिला है, ये बुक में फ़ोटो गिवन थी, हाँ ये देख लो। तो this is water storing reservoirs. अब इससे रिलेटेड जो MCQs, अ, बने हैं वो एक बार स्टडी कर लेते हैं। Archaeologists have been able to reconstruct dietary practices from finds of dash. तो आर्कियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने डाइटरी प्रैक्टिसेस, अ, कहाँ से रिकंस्ट्रक्ट करी, ऐसे कौन से एविडेंसेस मिले हैं? Charred grains, seeds, both and none. तो इसका आंसर है बोथ। चार्ड ग्रेन्स भी मिले हैं, सीड्स भी मिले हैं, तो इनके मिलने की वजह से उनको पता चला है कि वहाँ पे कुछ डाइटरी प्रैक्टिस प्रैक्टिसेस होती थी और कुछ ग्रेन्स होते थे जैसे wheat, barley, lentil, chickpea and sesame, ठीक है।
Next one is millets are found from the sites in. अब वहाँ पे, अ, प्लांट प्रोडक्ट्स में मिलेट्स भी मिले हैं, तो वो बेसिकली कौन सी साइट से मिले हैं? पाकिस्तान, गुजरात, बलूचिस्तान, अफगानिस्तान। तो, अ, राइट ऑप्शन है गुजरात। तो गुजरात से मिलेट्स के कुछ एविडेंसेस मिले हैं। Next one is finds of dash are relatively rare. एक चीज़ ऐसी थी जिसके फाइंड्स बहुत ही कम मिले हैं, रेयरली उनके फाइंड्स मिले हैं। तो ऑप्शंस हैं lentils, wheat, millets and rice. देखो लेंटिल्स, वीट और मिलेट्स के तो मिले ही हैं, तो ऑप्शन बचा राइस, तो rice is correct option. Which is the evidence that helped us to know about that the bull was known to the Harappans? ऐसा कौन सा एविडेंस है जिसे हमें पता चलता है कि हड़प्पन्स बुल्स वगैरह यूज़ करते थे? तो ऑप्शन है रिप्रेजेंटेशन पॉट्स, पॉट्स पे रिप्रेजेंटेशन मिली है क्या बुल्स की, या बुल्स की कुछ बोन्स मिली हैं। अभी हमने लास्ट में स्टडी किया कि बोन्स ऑफ डोमेस्टिकेटेड, अ, अ, एनिमल्स, उसमें बोन्स मिली हैं कैटल वगैरह की। रिप्रेजेंटेशन ऑन सील्स, सील्स पे रिप्रेजेंटेशन थी क्या, या फिर नन, इनमें से कोई नहीं। तो the correct answer is representation on seals. देखो जब हमें बोन्स मिली है ना, उसमें क्या क्या मेंशन किया गया है, बोन्स जिन जिनकी मिली है, cattle, sheep, goat, uh, buffalo and pig, इनकी बोन्स मिली है। तो आई थिंक बुल <laughs> कि बुल को पता नहीं वो खाते होंगे या नहीं, तो आई डोंट नो। तो, अ, right option is representation on seals. Next one is terracotta models of plough have been found at sites in. अब हमें ये पता है प्लफिंग की है, तो प्लफिंग के कुछ उनको एविडेंसेस मिले हैं कि टेराकोटा मॉडल्स मिले हैं प्लफ के। अब कौन सी साइट पे मिले हैं, तो ऑप्शन है Lothal and Kalibangan, Cholistan and Banawali, both A and B and none of these. So the right option is Cholistan and Banawali. Next question is archaeologist have also found evidence of a plough field at. अब एक प्लफ फील्ड का भी एविडेंस मिला है आर्कियोलॉजिस्ट को, तो कौन सी साइट पे मिला है? धोलावीरा, कालीबंगन, राखीगढ़ी या लोथल। तो the right option is Kalibangan. तो कालीबंगन पे उनको प्लफ फील्ड के कुछ एविडेंसेस मिले हैं। So next one is traces of canals have been found at the Harappan sites in. तो कैनाल्स के कुछ ट्रेसेस मिले हैं। अभी हमने लास्ट में स्टडी किया कि इरिगेशन के लिए कैनाल्स वगैरह यूज़ किए जाते थे, तो ट्रेसेस कौन सी साइट्स पे मिले हैं? शोटूघाई, पंजाब, सिंध या रोपड़। तो इसका राइट आंसर है Shortugai, that is in Afghanistan. Shortugai एक अफगानिस्तान में है एक साइट, वहाँ पे कैनाल्स के ट्रेसेस मिले हैं। अब इसमें मैंने, अ, ऑप्शन पंजाब एंड सिंध इसलिए डाला है क्योंकि इसके पीछे एक रीज़न है। बुक में एक लाइन गिवन है कि traces of canals have been found at the Harappan site of Shortugai in Afghanistan but not in Punjab और सिंध, लेकिन पंजाब और सिंध में नहीं मिले हैं। तो अगर पंजाब और सिंध ऑप्शन आए कि वहाँ पे ट्रू फॉल्स भी आ सकते हैं ना कि पंजाब में कैनाल्स के ट्रेसेस मिले हैं या सिंध में मिले हैं, तो फॉल्स आएगा। तो ये मैंने यही समझाने के लिए डाले थे ये options. Water reservoirs found in, water reservoir कहाँ पे मिला, अभी हमने लास्ट में पिक्चर में भी स्टडी किया था, शायद आपको याद हो, तो धोलावीरा में मिला है, that is in Gujarat. Actually एक टॉपिक है सोर्स बेस्ड का, तो मैंने उसके भी कुछ MCQs डाल दिए इसके अंदर। So dash are use for grinding cereals. अब वो सीरियल्स वगैरह भी ग्राइंड करते होंगे तो उसके लिए क्या यूज़ करते थे, ऑप्शंस आर तो stone blade, saddle quern, all. तो इसका राइट आंसर है सैडल क्वन। मैं आपको उसकी पिक्चर दिखा देती हूँ। इस टाइप का होता है सैडल क्वन। क्या होता है, ये एक स्टोन है और ये कन्वेक्स होता है शेप में, शेप में कन्वेक्स होता है और यहाँ पे ऊपर सीरियल्स वगैरह रख दिए जाते हैं और इसकी हेल्प से उसको आगे पीछे आगे पीछे ऐसे प्रेस करके आगे पीछे आगे पीछे करते हैं, जिसकी वजह से वो ग्राइंड हो जाते हैं। So this is saddle quern. ये भी टू टाइप्स के मिले हैं सैडल क्वन। एक तो इस टाइप का हो गया और एक ऐसा होता है कि जैसे स्लेंडर है लेकिन ऊपर से वो होलो है मतलब, और उसके अंदर फिर हम कोई जैसे स्टिक वगैरह थंब करते हों, ऐसा कुछ है। उसकी भी आगे पिक्चर दिखा दूँगी। So next question is saddle querns are made of. Saddle quern किसके बने होते हैं? Hard stone, gritty rock, sandstone, all. तो वो सैडल क्वन हार्ड भी होते हैं, ग्रीटी भी होते हैं और सैंडस्टोन के बने होते हैं, तो ऑल आएगा इसका answer. Next is dash types of saddle quern are found. तो टू, थ्री, फोर, फाइव, अभी मैंने आपको बताया टू टाइप्स के मिले हैं, तो आंसर इज़ टू। देखो एक तो ये हो गया जो भी दिखाया था कि एक सिलेंड्रिकल सा है आगे पीछे आगे पीछे करके, और एक इस टाइप का है, देखो सिलेंड्रिकल शेप में ऊपर से होलो है और ये एक ऐसे थोड़ा इससे ऐसे बीट करते हैं, ऐसे बार बार बीट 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 करके तो वो ग्राइंड हो जाते हैं। The second type of saddle quern is also known as. अब देखो फर्स्ट तो मैंने आपको दिखाया ग्राइंडिंग सीरियल्स, अब सेकंड टाइप का भी दिखाया, तो सेकंड टाइप जो है ना वो किसी एक स्पेशल पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है, तो उसके बेसिस पे उसका नाम रखा गया है, ठीक है। तो पहले ऑप्शंस देख लेते हैं, grain stone, spicy stone, herb stone, curry stone. तो right option is curry stone. Grain stone जो है वो फर्स्ट है, मतलब ऐसे नाम नहीं दे रखा, लेकिन ग्रेन फर्स्ट वाले से ग्राइंड किए जाते थे। लेकिन जो सेकंड वाला है ना उसमें क्या होता था, उसमें मेनली करी वगैरह के लिए स्पाइसेस ग्राइंड किए जाते थे, तो उसको करी स्टोन बोला गया है।
Next is identify the images. अब कुछ इमेजेस गिवन हैं बुक में, वो आइडेंटिफाई करनी है। तो इसमें मैंने ऑप्शंस नहीं डाले, जस्ट नाम वगैरह देख लो। अब ये देखो, ये क्या पता लग रहा है आपको, ये एक टेराकोटा मॉडल है, किसका, बुल का। टेराकोटा कैसे पता चला, क्योंकि ये येलो कलर का है, ऑफ कोर्स मिट्टी का बना होगा, तो टेराकोटा मॉडल है बुल का। Next one is identify the image. अब ये हैं टूल्स, कौन से, कॉपर टूल्स। देखो अब इनका कलर थोड़ा यूँ नहीं लग रहा कि भाई, आयरन वगैरह कॉपर वगैरह, मतलब ऊपर से कुछ उतर रहा है इनके, डिके हो चुके हैं ना ये, तो ये कॉपर टूल्स हैं। अगर टेराकोटा का होता तो ये येलो ऑरेंज कलर का होता। तो दीज आर कॉपर टूल्स, ये रियल टूल्स हैं जो एविडेंसेस मिले हैं। और अगर इनका टेराकोटा मॉडल होता तो उनका कलर कुछ अलग होता। तो ये याद रखना, टूल्स मत लिख के आना, कॉपर टूल्स लिख के आना। नेक्स्ट इज़, अब ये मैंने आपको अभी तीन चार बार पढ़ चुके हैं हम इसके बारे, बारे में। This is reservoir at Dholavira, water storage के लिए यूज़ होता था for agriculture. And last one is, अभी हमने ये पढ़ाई, दिस इज़, ये बुक में गिवन है, जो मैंने टू टाइप्स में दो इमेजेस दिखाई वो मैंने नेट से निकाली थी ताकि आपको दोनों में डिफरेंस क्लियर हो जाए। ये, जो पिक्चर है ये बुक में गिवन है, तो इसको हम सैडल क्वान बोलते हैं। So, I hope you like my video. If you like my video please share it with your friends and subscribe my YouTube channel. हाँ, और नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना, अगर मेरी कोई भी नई वीडियो, वीडियो अपलोड होती है तो आपको डायरेक्ट पता चल जाएगा। Thanks for watching.